माता वेनों में बड़ा ही पाखंड वाद है अगर एक गर में अगर एक इस्तरी पाखंड वाद से दूर होती है और सिच्छा की ओर अपने बच्चों को सिच्छा की ओर बढाती है उसका गर जरूर से जरूर तरक्की करता है क्योंकि मेरी माता वेनों गर को चलाने वाली कौन होती है एक औरत ही होती है तो एक गर में अगर एक औरत सुद्रेगी तो पूरा घर सुद्रेगा और मेरे भाई बेनों आप लोगों को बता दें जिनकी तुम लोग पूजा कर रहे हो जिन लोगों को मान रहे हो एक बार उनके बिशाय में सुनो और समझो तो मैं नहीं पता य जिन लोगों ने हमारे राजाओ महराजाओ को छलबल से मार दिया था यहां कि धन दर्थी छीन ली गई थी इन लोगों ने और उसके बाद हमारे राजाओ महराजाओ को राजा से रंक बना दिया और छलबल से इने मार दिया मेरी मानतावनू इसलिए समझो कि ये नो बेहने थी जो विदेश से चल करके आई थी सुरा सुंदरी सुरा माने समझते हो सराप और सराप लेकर के आई थी और हमारे राजाओं महराजाओं को पता है महिसा सुर को किसने मारा हाथ कड़ा कीजिए किसको मालू मैं माई सासुर को किसने मारा किसने मारा लेकिन पता है कि हमारे इस भारत में मारने बाले को भगवान बना दिया गया बावीबा और जो मर गया उसे राच्छस बता दिया गया बावीबा कैसे राच्छस बताया रावड को क्या बता दिया राच्छ दुराचारी था अत्याचारी था रावण को बताया लेकर भाईया अच्छा आप ही बताओ मारने बाला दुराचारी होता है या मरने बाला अगर आपी किसी का खून कर दो तो आप अत्याचारी बोले जाओगे ना कि ना कि जो मर गया उसे बोला जाएगा, ये गलत बात है कि नहीं, इसलिए है मेरी माता, बेनो पाखंड वाद से दूर उठो, क्योंकि ये पाखंड वाद में तुम्हें फसाया गया, पत्थर पूजा में लगा दिया, ताकि तुम लोग सिच्छित, तुमारे बच्चे आएगे, क्योंकि वो पूजा पाट में लगे रहेंगे, और पूजा पाट में इन्हीं लोगों ने अम लोगों को लगाया, ताकि तुम लोग सिच्छित ना हो पाओ, इसलिए सिच्छा जीवन में बहुत जरूरी है, मेरी मातावे नो, इसलिए अपने बच्चों को सिच् बिंदिया लगाई जाती है, लेकिन इनके पती कोन है, आप लोगों ने जवाब नहीं दिया, क्योंकि मेरी मातावे नो, अच्छा पाखंड वाद से कौन-कौन निकलोगी, हाथ खड़ा कीजिए, सिच्छा की ओर जाओ, क्योंकि सिच्छा इसे ही तो IES, PCS, डॉक्टर, कल मिनिस्टर गुलामी छोड़ सकते हो, अगर गुलामी करने तो गुलामी तो भईया होती है, जाओ मंदर में जाओ, चुनरिया चड़ाओ जाके, कभी बाबा साहिम ने ये नहीं कहा कि हम पर बीरा बतासा चड़ाओ आ करके, ये तो अपनी स्रद्दा अनुशार, क्योंकि हम हम सब की जिन्दगी के बाबा साहिब ही हीरो थे, मेरी माता बेनों हम बेसक यहां के हमारे राजा माराजा मूल निवासी हुआ करते थे, लेकिन हमारे राजाओ माराजाओ की जब धन धरती छीन ली गई, हमारे राजाओ माराजाओ को छल बन से मार दिया, और राजा से रं लागू कर दिया अच्छा एक बताओ मनु इस्मृति नाम किनकिन लोगों ने सुना है किनकिन लोगों ने ये नाम सुना है मनु इस्मृति अच्छा और सम्दान किनकिन लोगों ने सुना है तो सम्दान किसने किसका उसके अध्यत कौन थे कौन थे मेरी माता विनो बावा साइव ने बड़ी मेहनत के साथ समधान को लिखा और उसमें सबसे जाना मैलाओं के हक और अधकार की लड़ाई लड़ी लेकिन मैलाएं तो गईया पूजा पार्ट में जैसा उन्हें बहंका दिया उसी में चलनेएं आजाओं तुमें एक कहानी बता दे बोल ये दथागत वुद्धि की बोल ये बबावा सहव की हमारा ये भारत देश की एक कहानी कहूँ एक कहानी कहूँ सुनते जाना ये ऐसा आया है कल युग जमा की कहानी कहूँ एक कहानी कहूँ सुनते जाना ये ऐसा आया है कल युग जमा इस बारत में पहली कमी सास बहूँ में बनती भी है है यहां पर कितनी सास बेठी है आथ खड़ा कीजिए शास कौन-कौन बैठी है अच्छा बहु एं आथ खड़ा किजिए अच्छा बहु में आथ खड़ा किरी बहु तो एक भी दिखाई अगर में बंती हैं आथ बहुत अच्छे बात बंती है लेकिन भाईया सौब ऐसे नभ्य परसेंट सास बहुओं की नहीं बंती हैं यही सब्ते और सुना इस सुबारत में पहली कमी सास बहुओं में बढ़ती नगी और सास बहुओं में बहुओं में सुनते जाना है जाया है तल्युग जमाना एक कहानी कहूं एक कहानी कहूं सुनते जाना है का आया है तल्युग जमाना अब आ जाये बड़े प्रेम से सभी भैया बेंड खड़े हो जाएं